नमस्कार दोस्तों, Digital Sahayata यूट्यूब चैनल के एक और नई वीडियो में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज का ये वीडियो प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि से संबंधित होगा। आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के लिए 2022 के अंदर जितने भी लाभार्थियों का आवेदन चल रहा था, जिन लोगों ने भी प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का लाभ लेने के लिए आवेदन किए थे ऑनलाइन, सभी लोगों की सूची जो है वो आ चुकी है। अब किस तरीके से जो है आपका जो फाइनल सूची है उसे अपडेट कर दिया गया है प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के पोर्टल पर। तो आप जो है अपने मोबाइल की मदद से किस प्रकार से सूची को निकाल सकते हैं भी सिर्फ दो या फिर तीन मिनट के अंदर। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को पूरा डिटेल बताऊंगा कि किस तरीके से आपको जो है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की जो न्यू अप्लाई किए गए थे सभी लोगों की सूची को निकालना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आप सभी से अनुरोध है, अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की वेबसाइट पर सबसे पहले आपको आ जाना होगा। इस वेबसाइट का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। फिर आप गूगल या फिर क्रोम पर pmkisan सर्च करके इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। इस वेबसाइट पर आने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे आ जाना होगा। नीचे आने के बाद दोस्तों, यहाँ पर एक जो ऑप्शन आपको दिखाई देंगे, यहाँ पर आपको एक बेनिफिशियरी लिस्ट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। तो सिंपली इस बेनिफिशियरी लिस्ट के ऑप्शन पर आपको, तो जैसे हम लोग जो है बेनिफिशियरी लिस्ट के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने जो बेनिफिशियरी लिस्ट निकालने की जो पेज है वो ओपन हो जाती है। तो सबसे पहले यहाँ पर स्टेट आपको सिलेक्ट कर लेना होगा। नंबर वन में जो है आपको स्टेट को सिलेक्ट कर लेना होगा। तो हम लोग यहाँ पर अपना स्टेट को सिलेक्ट कर लेंगे, जिस किसी भी स्टेट से हम लोग संबंधित है आपको अपना स्टेट सिलेक्ट करना होगा। तो दोस्तों चलिए हम लोग अपना स्टेट को यहाँ पर सिलेक्ट करते हैं। तो चलिए हम अपना स्टेट को यहाँ पर निकाल लेते हैं। स्टेट को निकालने के बाद दोस्तों आपको डिस्ट्रिक्ट अपना सिलेक्ट कर लेना होगा। आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट होगा उसे आपको यहाँ से चूज़ कर लेना है। तो चलिए हम लोग अपना डिस्ट्रिक्ट को यहाँ से सिलेक्ट करते हैं। आगे आपको अपना डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट कर लेना है। तीसरे नंबर पर दोस्तों यहाँ पर सब डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करने के लिए कहा जाता है। तो दोस्तों सब डिस्ट्रिक्ट जो है वो ब्लॉक लेवल ब्लॉक के बराबर होता है। तो आपको अपना ब्लॉक को यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना होगा। आपका जो भी ब्लॉक होगा उसे यहाँ से आपको सिलेक्ट करना है और आगे ब्लॉक की लिस्ट में भी आपको अपना ब्लॉक को ही सिलेक्ट कर लेना है। ब्लॉक को सिलेक्ट करने के बाद उस ब्लॉक के अंतर्गत जितने भी ग्राम है सभी ग्रामों की सूची आपको यानी कि विलेजेस की सूची आपको मिल जाएगी। इसके अंदर सभी जो गांव है सभी गांव की लिस्ट आपको यहाँ पर दिखाई देती है। तो आपका जो भी गांव होगा उसे आपको यहाँ से सिलेक्ट करके गेट रिपोर्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप गेट रिपोर्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपके सामने यहाँ पर इस गांव के जितने भी लाभार्थियों की सूची है सभी लाभार्थियों की सूची आपके सामने ओपन हो जाएगी। तो इस प्रकार से यहाँ पर आप जो है स्क्रॉल डाउन करते हुए अपने नाम को भी चेक कर सकते हैं और पता भी लगा सकते हैं कि क्या आपका जो फॉर्म है वो एक्सेप्ट है या फिर रिजेक्ट है। तो दोस्तों यहाँ पर अगर आपका नाम है तो आपका फॉर्म को एक्सेप्ट कर लिया गया। तो दोस्तों आज का ये वीडियो था प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना से संबंधित। अगर वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे।